यस गाइस, तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर आपका कंप्यूटर पे एक्चुअल mht cet का एग्जाम किस प्रकार होगा। और अभी से आप सभी को पता होना चाहिए ताकि आप कोई भी माइनर मिस्टेक ना करें और आप भी अपना mht cet का एग्जाम नेक्स्ट लेवल अटेम्प्ट करके आए। तो सबसे पहले देखिए इस प्रकार आपको फ्रंट पेज देखने को मिलेगा, जैसे कि आपके यानी कि कंप्यूटर के स्क्रीन पे आपको यहाँ पर सिस्टम नंबर दिखेगा। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है। साथ में यहाँ पर आप, आपका जो फोटोग्राफ है वो फोटोग्राफ आप ज़रूर देखिएगा कि आपका ही फोटोग्राफ है या नहीं। उसके बाद कैंडिडेट नेम, आपका नाम यहाँ पर होगा। उसके बाद सब्जेक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर जो भी आपको यहाँ पर लॉगिन पे सिंपल आपका जो यहाँ पर रोल नंबर है आपको यहाँ पर फिलअप करना होता है। उसके बाद नीचे ही आपको पासवर्ड यानी कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर आपको फिलअप करना होगा। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं कि आपको जो यहाँ पर कीबोर्ड मिलता है, ठीक है, वहाँ पर आपको जो है नंबर्स दिए होते हैं वहाँ पर मोस्टली क्लिक नहीं होता, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपल यहाँ पर फॉर एग्जांपल आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, यहाँ पर मान लो यानी कि फोर्थ अगस्त 2021 है, तो आपको यहाँ पर zero four zero eight two zero zero one इस प्रकार आपको फिलअप करना होगा। तो आपका यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा, साइन इन हो जाएगा। जैसे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पोर्शन ओपन होगा जो कि है इंस्ट्रक्शन का, जनरल इंस्ट्रक्शन जो हर एक स्टूडेंट को समझना चाहिए। और आपको यह पूरे जो इंस्ट्रक्शन है इंग्लिश में दिए होते हैं, ठीक है। यहाँ पर यही लिखा है जैसे कि आपको यानी कि जो एग्जाम ड्यूरेशन है, एग्जाम टाइम है वन एटी मिनट्स है। उसके साथ साथ आप देखिए यहाँ पर आपको दिखाया गया है you have not visited the question eight, तो आपको किस प्रकार दिखेगा, you have not answer the question तो आपको रेड में दिखेगा। ये सब कुछ मैं आपको ऑन स्क्रीन समझाने वाला हूँ, ठीक है। सो don't worry, ये सभी पॉइंट मैं आपको ऑन स्क्रीन समझाऊंगा तभी आपके समझ में आने वाले। आपको एग्जाम में ये पॉइंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं अगर आप यह वीडियो अभी देखकर जाते हो। देखिए सेम आपको ये पॉइंट देखने को मिलेंगे। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर जो कि यहाँ पर navigating to a question, question के बारे में बताया, जैसे कि save and next, mark for review and next. बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है, सो don't worry, आपका यह कंफ्यूजन पूरा क्लियर हो जाएगा यह वीडियो पूरा देखने के बाद। अब देखिए सिंपल आपको ये पढ़ना होगा और पढ़ने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। ये सभी जो पॉइंट है मैं आपको ऑन स्क्रीन समझाने वाला हूँ, ठीक है, जब भी एग्जाम स्टार्ट करेंगे तब। अब देखिए यहाँ पर लास्ट आपका जो है अदर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दे रखा होता है। यहाँ पर आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करना होता है, हर एक स्टूडेंट तो यहाँ पर इंग्लिश ही सिलेक्ट करेगा और नीचे आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करना होता है। अब देखिए आपको यहाँ पर जो भी यहाँ पर टीचर होंगे आपको बताएंगे या फिर अनाउंसमेंट की जाएंगी कि आपका एग्जाम स्टार्ट हो गया, I am ready to begin करिए। तो सिंपल आपको क्लिक कर देना है, आपको यहाँ पर टाइम भी दिखाएगा। जैसे ही आपने क्लिक कर दिया आपका एग्जाम यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए आपको यहाँ पर पूरा जो इंस्ट्रक्शन था यानी कि प्रीवियस पेज में, यह पूरा मैं आपको इस पर समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो don't skip video and पूरा देखिए तभी समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री, ठीक है, फिजिक्स और केमिस्ट्री का यहाँ पर जो है पेपर स्टार्ट हो गया। अभी बायोलॉजी पर आप नहीं जा सकते, आप देखिए क्लिक कर रहा हूँ बट वहाँ पर नहीं जाएंगे क्योंकि आपको लगभग 90 मिनट फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए मिल जाता है। तो अभी देखिए इन 90 मिनट्स में आपको यह फिजिक्स और केमिस्ट्री आप दोनों में से कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। और फिजिक्स में आपको पाँच क्वेश्चन सॉल्व किया, फिर आप केमिस्ट्री के पाँच क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, मतलब आप इधर उधर जा सकते हो। बट बायोलॉजी का आपका जो है नेक्स्ट पेपर है वो स्टार्ट होगा आफ्टर 90 मिनट्स। अब देखिए क्वेश्चन आपको किस प्रकार अटेम्प्ट करना है और यहाँ पर आपका नाम, फोटो दिखाई देगा और यहाँ पर देखिए इस बॉक्स में आपको यानी कि जो आंसर, not answer और किस कलर में वो दिखाई देगा। अब देखिए मान लो क्वेश्चन नंबर वन, यहाँ पर मान लो आपको लगा कि इसका जो आंसर है, ठीक है, इसका जो आंसर है ऑप्शन बी है, तो आपने बी को टिक मार्क कर दिया और यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट कर दिया, ठीक है, सेव एंड नेक्स्ट मतलब आप देखिए आंसर, सबसे पहले देखिए आपने यहाँ पर बी ऑप्शन टिक किया और सेव एंड नेक्स्ट किया, ठीक है, तो सेव एंड नेक्स्ट किया तो आपका वो आंसर मतलब यहाँ पर गिना जाएगा, तो आपने आंसर दे दिया। अब देखिए दूसरे में यहाँ पर आपको रेड दिख रहा होगा, जो हम एक क्वेश्चन नंबर टू देख रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए not answer, अभी तक आपने इसका आंसर नहीं किया है, ठीक है। अब देखिए not visited, यह जो आपको पूरा जो यहाँ पर थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन ये जो क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको, ठीक है, यहाँ पर आपने इस क्वेश्चन को विजिट नहीं किया। अगर आप क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे चले जाते हो तो आप देखिए रेड क्लिक आएगा कि आप इस क्वेश्चन पे गए हो बट आपने अभी तक इसका आंसर नहीं किया। तो आप देखिए यहाँ पर फिफ्टीन में रेड कलर आया, रेड कलर मतलब not answer. अब देखिए मार्क मार्क फॉर रिव्यू, ठीक है, यह क्या होता है mark for review. For example देखिए आपने दूसरा क्वेश्चन आपने फर्स्ट तो अटेम्प्ट कर दिया, इसका जो आंसर आपने बी टिक मार्क कर दिया और बी करके आपने सेव एंड नेक्स्ट किया। उसके बाद यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन पर आप आए और आने के बाद आपको लगा कि आ, मुझे तो ये क्वेश्चन आता है बट मैं श्योर नहीं हूँ कि इसका आंसर बी या फिर सी है, ठीक है, इसका आंसर बी या फिर सी है बट मैं श्योर नहीं हूँ कि बी पे टिक करूँ या फिर सी पे टिक करूँ। तो आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पर देखिए और एक ऑप्शन आपको मिलता है क्लियर रिस्पॉन्स का, ठीक है। मान लो आपने बी टिक मार्क कर, कर दिया बट आपको लगता है सी है, आपने सी टिक कर दिया, लगता है बी है, तो आपने क्लियर रिस्पॉन्स किया। क्लियर रिस्पॉन्स यानी कि यहाँ पर जो आप टिक करते हो वो चला जाएगा, देखिए चला गया, ठीक है। तो आपको कन्फ्यूजन है भाई साहब कि बी ऑप्शन है या फिर सी ऑप्शन है, तो आप क्या करेंगे, सीधा यहाँ पर मार्क मार्क फॉर रिव्यू आप कर सकते हो, ठीक है। मार्क फॉर रिव्यू आपने क्लिक कर दिया तो यहाँ पर आपका मार्क फॉर रिव्यू हो गया। तो क्या ये जो क्वेश्चन का आंसर है आपने किया है? नहीं, क्वेश्चन का आंसर आपने नहीं किया, ओनली आपको लगता है बी एफ सी है, मैं ला, लास्ट में इसे देखूंगा, तो आपने मार्क फॉर रिव्यू करके छोड़ दिया। तो आप देख सकते हो यह कलर यहाँ पर आ गया मार्क फॉर रिव्यू वाला। तो देखिए यह जो क्वेश्चन आपने मार्क फॉर रिव्यू किया बट आपने टिक मार्क नहीं किया कि बी आंसर है या फिर सी, इसीलिए यह जो है फाइनल आपका पेपर सबमिट होगा तब इसका कैलकुलेशन नहीं होगा, इसके मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। अब देखिए लास्ट है, बहुत सारे student mark for review and answered and mark for review में धोखा खा जाते हैं, तो आपको बिल्कुल नहीं घबराना। आप देखिए क्या होता है mark for review and answer for mark for review, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हम देख लेते हैं answered and mark for review. अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री इजी क्वेश्चन है, आपने सॉल्व किया, आपको लगता है कि हाँ मुझे इसका कंफर्म आंसर आता है, इसका आंसर सी है। तो भाई साहब सी और डी में भी देखिए आप यहाँ पर with series combination, parallel with series combination और series with parallel combination, but देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, टू इन सीरीज And one is parallel, and यहाँ पर two in parallel and one is series दिखा है। तो यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, ठीक है, बट आप रिस्क लेना चाहते हो कि दो में से एक तो आंसर है, ठीक है, दो में से एक तो आंसर है, मुझे रिस्क लेना है और रिस्क लूँगा तो मैं मोस्टली देखूँ तो डी ऑप्शन मोस्टली कम होता है, तो मैं सी पर टिक मार्क कर देता हूँ और इसे कर देता हूँ mark for review, mark for review इसे कर देता हूँ मैं mark for review and save and next. और जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, मार्क फॉर रिव्यू अगर आपने किया आंसर दे के, ठीक है, मैं फिर से समझाता हूँ। देखिए हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन और हमें सी और डी में थोड़ा कंफ्यूजन था, बट हमने क्या किया, थोड़ा रिस्क लिया, यहाँ पर हमने सी ऑप्शन टिक मार्क कर दिया और mark for review and next कर दिया। तो देखिए आप थर्ड जो क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट किया इसका आंसर आपने सी किया, तो आप देखिए आंसर्ड एंड मार्क आपने आंसर किया यहाँ पर, इसीलिए आप देख सकते हो यहाँ पर इसी प्रकार का जो है यहाँ पर कलर, और आप देख सकते हो यहाँ पर आपका रिव्यू होगा, आपका ये जो क्वेश्चन का आंसर आपने देखा है वह इवेल्युएट होगा, उसके आपको मार्क्स मिलेंगे जब फाइनल पेपर सबमिट करेंगे आप। और अगर आप भूल जाते हो यह जो निकालना है आपको, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर ऐसे ही छोड़ देते हैं, तो देखिए अगर आपको फिर से निकालना है और आप यानी कि पेपर आपका पूरा फिजिक्स और केमिस्ट्री का आपने सॉल्व कर दिया, आपके पास थोड़ा टाइम है, तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, अगर आपने यह मार्क किया है मार्क फॉर रिव्यू या फिर answer and mark for review, तो आपको यह हटाना होता है और आपको ग्रीन टिक मार्क करना होता है अगर आपको करना है तो। अगर ऐसा है तो भी आपको मार्क्स मिलेंगे, ऐसे नहीं कि ऐसा है और आपने सबमिट कर दिया पेपर आपका हो गया खत्म तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। अगर आपने answer and mark for review कर दिया तो यह कैलकुलेट होगा, आप देखिए will also be evaluated, इसके मार्क्स आपको मिलेंगे। बट देखिए अगर आपको इसको हटाना है तो आप किस प्रकार हटा सकते हो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए सिंपल आपको क्या करना होगा, क्लियर रिस्पॉन्स, ठीक है, क्लियर रिस्पॉन्स करना होगा और आपको पता है सी ऑप्शन इसका टिक मार्क करना है मुझे और ग्रीन लाना है, तो सी में आप टिक मार्क करिए क्लियर रिस्पॉन्स के बाद और सेव एंड नेक्स्ट करिए, देखिए आपका ये ग्रीन हो गया, ठीक है। ये है पूरा प्रोसीजर, ये जो बॉक्स है पूरा, इसमें से जो भी यहाँ पर आंसर not answer, यह जो है पूरा आपको समझना चाहिए पेपर से पहले, जो मैंने पूरा आपको प्रैक्टिकली और आपको ऑन स्क्रीन मैंने समझा दिया है। अब देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है फिजिक्स। भाई साहब देखिए पूरे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने की बिल्कुल मतलब पूरा ही क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। देखिए फिजिक्स का पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिया, फिर केमिस्ट्री पे जाइए, केमिस्ट्री का पूरा अटेम्प्ट कर दिया और आपके पास अगर टाइम बचता है, ठीक है, टाइम बचता है तो सबसे पहले तो आपने जो मार्क मार्क फॉर रिव्यू किया है, ठीक है, मार्क फॉर रिव्यू किया है उसे देख लीजिए, आप उसे अटेम्प्ट कर सकते हो, या फिर answer and mark for review आपने किया है, मतलब आपको तो श्योरिटी है कि उस क्वेश्चन का आंसर सही है, ठीक है, तो आप फटाक से यहाँ पर मार्क फॉर रिव्यू वाले क्वेश्चन देख लीजिए और answer and mark for review वाले क्वेश्चन देख के आप आगे बढ़ जाइए, ठीक है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट मतलब आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री का यहाँ पर 90 मिनट खत्म होती यहाँ पर आपका पेपर यानी कि पूरा हो गया। बट बहुत सारे स्टूडेंट का क्या होता है, फिजिक्स और केमिस्ट्री लगभग वो 90 मिनट में भी सॉल्व नहीं कर पाते। मान लेते हैं यहाँ पर 40 क्वेश्चन तक आप आ गए, यहाँ पर आपने thirty three, thirty four, thirty five ये सब कुछ सॉल्व कर दिया, 40 क्वेश्चन तक आपने केमिस्ट्री के सॉल्व कर दिए और आपका यहाँ पर टाइम खत्म हो गया, 90 मिनट खत्म हो गए और आपके दस क्वेश्चन लगभग रह गए, ठीक है। तो आपका यहाँ पर पेपर डायरेक्टली इंस्टेंटली सबमिट हो जाएगा, ठीक है। आपने अगर इस पर क्लिक किया नहीं किया कोई दिक्कत नहीं, आपका पेपर ईजिली अपने आप ही यहाँ पर सबमिट किया जाएगा, सबमिट हो जाएगा, ठीक है। और आपका ये दस क्वेश्चन छूट जाएगा। तो आप यह ध्यान रखिएगा कि आपका जो 90 मिनट्स है उसमें आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाए। और बहुत सारे स्टूडेंट को घबराहट होती है कि भाई साहब मेरे क्वेश्चन रह गए तो मेरा पेपर सबमिट हुआ है या फिर नहीं, तो बिल्कुल मत घबराइए, अपने आप ही ये सबमिट हो जाता है। देखिए you are not required to click on submit button, the system will auto submit at the end. तो आपका टाइम खत्म होते ही यह जो है ऑटो सबमिट किया जाएगा। तो देखिए मैं आपको पूरा लाइव यहाँ पर जो आपका एक्चुअल एग्जाम होगा mht cet का, वही मैं आपको उसी पोर्शन अनुसार, उसी स्क्रीन अनुसार मैं आपको समझा रहा हूँ। तो देखिए सिंपल आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री का पेपर होने के बाद ही यहाँ पर बायोलॉजी का पेपर स्टार्ट होगा और बायोलॉजी में भी आपको सेम दिखेगा, तो आपको वह भी पेपर इसी प्रकार अटेम्प्ट करना है। और बायोलॉजी का पेपर हमेशा ही ईजी आता है as per the physics and chemistry, और स्टूडेंट को भी फिजिक्स केमिस्ट्री हार्ड लगता है बट बायोलॉजी ईजी लगता है। तो आपको उसके बाद सेम इसी प्रकार आपको पूरे क्वेश्चन बायोलॉजी में भी सॉल्व करने हैं। तो आप देखिएगा, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप सबसे पहले चेक कर लीजिएगा कि आपका जो यहाँ पर माउस है, ठीक है, मोस्टली स्टूडेंट का क्या है। अब देखिए मैं यहाँ पर यानी कि थोड़ा यहाँ पर मूव कर रहा हूँ इस यानी कि एरो को, तो ईजिली हो रहा है, बट बहुत सारे स्टूडेंट का जो माउस है वो बिगड़ा हुआ होता है, थोड़ा ख़राब हुआ होता है। तो आपको चेक कर लेना है कि यह सिस्टम है जो ईजिली वर्क कर रहा है या फिर नहीं, ठीक है। अगर आपका इन बिटवीन दी एग्जाम आपका कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, सिस्टम हैंग हो जाता है, तो तुरंत हाथ ऊपर करके या फिर आप यानी कि यानी कि सर को यानी कि बता सकते हैं कि देखिए यह हुआ है। और मोस्टली आपको वहाँ पर सर्विस प्रोवाइड होता है, अच्छा सर्विस प्रोवाइड होता है, बट एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले आप देख लीजिए कि आपका सिस्टम सही प्रकार से है क्या, यहाँ पर आपका फ़ोटो, यहाँ पर आपको सब कुछ यहाँ पर सही से चल रहा है क्या, आपका लैपटॉप, आपका कंप्यूटर, आपका जो माउस है वो सही से वर्क कर रहा है क्या, वो पूरा आपको देख लेना है। और आप सभी को wish you all the best for your mht cet exam. सभी को एग्जाम फोड़ के आना है। और गाइज अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी प्रकार के mht cet regarded हर एक latest update with genuine information and ऐसे ही आपको इन्फॉर्मेशन भर। और हाँ गाइस, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मतलब अगर आपको कोई पॉइंट समझ में ना आया हो, कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। और आप सभी को रिक्वेस्ट है कि गाइस आपका mht cet exam होने के बाद आप किस स्ट्रीम में एडमिशन लेना चाहते हो और आपका ड्रीम कॉलेज कौन सा है, दो कमेंट आपको ज़रूर करना है। क्या आप इंजीनियरिंग या फिर बीएससी एग्री या फिर बी फार्मेसी या फिर बीएससी का कोई भी यहाँ पर ग्रेजुएशन कोर्स या फिर बीएससी नर्सिंग में आप एडमिशन लेना चाहते हो, मुझे कमेंट करना मत भूलेगा। और हाँ गाइज, आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार mht cet के जेन्युइन इन्फॉर्मेशन भरे वीडियो आपको मिलते रहे। थैंक्स.